नमस्कार दोस्तों, मैं स्वप्निल। आज 5 नवंबर 2022 है। बात करेंगे अरंडी तेल के विषय में। औद्योगिक मांग कमजोर होने के कारण हाल ही में अरंडी तेल के भाव 600 रुपए प्रति क्विंटल घट गए। सप्लाई व मांग को देखते हुए और ज्यादा घटने की गुंजाइश नहीं है। आप सभी पाठकों को समय समय पर अरंडी तेल की तेजी मंदी के बारे में खबरें पढ़ने को मिलती रहती हैं। इसी तारतम्य ताज़ा सर्वे के अनुसार औद्योगिक मांग कमजोर होने से एक माह के दौरान अरंडी तेल 600 रुपए घटकर 15,000 से 15,100 रुपए प्रति क्विंटल रह गए। उक्त अवधि के दौरान गुजरात की मंडियों में भी इसके भाव 600 से घटकर चौदह हजार चार सौ रुपए रिपीट उक्त अवधि के दौरान गुजरात की मंडियों में भी इसके भाव 600 घटकर 14,400 रुपए प्रति क्विंटल रह गए। नोहर लाइन में भी इसके भाव 15,000 रुपए प्रति क्विंटल बोले गए। बिकवाली का दबाव बढ़ने से अरंडी के भाव 300 रुपए घटकर 6,900 से 7,000 रुपए प्रति क्विंटल रह गए। सटोरिया बिकवाली से एनसीडीएक्स में अरंडी वायदा की कीमतों में गिरावट रही। अरंडी की कीमतों में आई गिरावट एवं आपूर्ति को देखते हुए इसमें और घटने की संभावना कम है। देश में अरंडी का उत्पादन राजस्थान, गुजरात, आंध्र प्रदेश, तेलंगाना इत्यादि राज्यों में होता है। हालांकि चालू सीजन के दौरान देश में अरंडी की बिजाई अधिक हुई। बिजाई का रकबा बढ़ने के कारण इस वर्ष अरंडी का उत्पादन अधिक होने की संभावना है। सॉल्वेंट एक्सट्रैक्शन एसोसिएशन के अनुसार अप्रैल से अगस्त 2022 से 23 की अवधि के दौरान सत्ताईस लाख सात हजार आठ सौ पैंसठ टन चार हजार दो सौ छह दशमलव नौ सात करोड़ रुपए मूल्यों का अरंडी तेल का निर्यात हुआ, जबकि 2021 से 22 में इसका निर्यात छियासठ लाख अट्ठाईस हजार एक सौ अट्ठाईस टन का हुआ था। सप्लाई व मांग को देखते हुए आने वाले दिनों में इसमें घटने की संभावना नहीं है। औद्योगिक मांग के साथ साथ निर्यातकों की मांग सुधरने की संभावना को देखते हुए इसमें गिरावट की उम्मीद कम है। बाजार सीमित उतार चढ़ाव के बीच घूमता रह सकता है। दोस्तों, Ajayastromoneyguru देश का पहला एस्ट्रो फाइनेंशियल डिजिटल चैनल है जो 42 कमोडिटीज और 5 मार्केट पर लगातार अपडेट विश्लेषण देता है। चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। किसी भी अग्रिम विशेष रिपोर्ट के लिए आप हमसे संपर्क कर सकते हैं। संपर्क करने के लिए नंबर आपकी स्क्रीन पर दिए हुए हैं।